हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपके अपने चैनल HSL technical support पे स्वागत है। और यहाँ पर बात करेंगे Rajasthan Police को लेकर एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। क्या gurjar आंदोलन के कारण एग्जाम रद्द होगी? ये एक क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंटों के हमारे पास कमेंट आ रहे हैं और उनको फेक न्यूज़ मिल रही है, उनके पास काफ़ी फेक न्यूज़ भी आ रही है और यूट्यूब पे भी आपको वीडियो मिल जाएंगे बहुत सारे। तो इसलिए मैं आपको बता दूं, यहाँ पर 100% मैं इस वीडियो में आपको With प्रूफ के साथ में इसकी सच्चाई बताऊंगा और क्या इस आंदोलन के कारण प्रभाव पड़ेगा एग्जाम पे और क्या एग्जाम रद्द होगी और यातायात का भी बुरा हाल है, कहाँ कहाँ ट्रेनें रद्द हो रही है, कहाँ क्या हो रहा है, पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। अगर आप Rajasthan Police का एग्जाम दे रहे हो तो इस वीडियो को एक बार जरूर देखना है, क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं जो पूरी सच्चाई है वो बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर काफ़ी आपको पता है 17 लाख स्टूडेंट यहाँ पर इसका एग्जाम देने वाले हैं और यहाँ पर Rajasthan Police ने 3 दिन इंटरनेट सेवा भी बंद रखने का यहाँ पे इन्होंने कहा है कि 3 दिन जब एग्जाम होगी तो उन दिनों में यहाँ पे इंटरनेट सेवाएं बंद रहेगी। तो यहाँ पर इसको लेकर भी जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, क्या gurjar आंदोलन के कारण एग्जाम रद्द होगी, क्योंकि बहुत सारी यहाँ पे यातायात भी प्रभाव हो रहा है, यहाँ पे ट्रेनें भी डाइवर्ट की गई है। तो जो बहुत बड़ी जो अपडेट निकल के आ रही है उसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में और आपको 100% सच्चाई दिखाएंगे, क्योंकि हम यहाँ पर आपको किसी प्रकार की किसी प्रकार का आपको जो शीशे की तरह साफ है वो साफ कर देंगे आपके सामने। न्यूज़ जो निकल के आ रही है एकदम आपको जो न्यूज़ है वही दिखाएंगे, क्योंकि बहुत सारे आपको फर्जी वीडियो या फेक वीडियो या फेक न्यूज़ आपके मिल रही है। उस कारण से हमारे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कल रात से भी, इस कारण से हम ये वीडियो लेकर आए हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के साथ शेयर करना, ताकि सभी स्टूडेंटों के डाउट हैं वो क्लियर हो सकें और वो भी Rajasthan Police का बिना किसी बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी समस्या के Rajasthan Police का पेपर दे सकें। तो हम आपको दिखाते हैं पूरी है क्या इन्फॉर्मेशन, क्या gurjar आंदोलन के कारण एग्जाम रद्द होगी, तो इसको लेकर जो निकल के आ रही है अपडेट उस पर ले, आपको लेके चलते हैं। उसके पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें और वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और यहाँ पर अगर आपने एडमिट कार्ड अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो सभी पारियों के एडमिट कार्ड डाउनलोड होने लगे हैं, तो आप अपने मोबाइल नंबर या डेट ऑफ बर्थ से भी जो अपना एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप अपने एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। SSO ID की कोई आवश्यकता नहीं है, हमने वीडियो बना दिया है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वीडियो एक बार जरूर देखें। तो यहाँ पर हम आ गए, ये आप देख सकते हो पुलिस भर्ती परीक्षा का नई जारी हुआ रीशेड्यूल। यहाँ पे अफवाहों से Rajasthan Police परीक्षा के उम्मीदवार असमंजस असमंजस में है। देखते हैं श्रीगंगानगर फाइटर gurjar आंदोलन के कारण कई जिलों में इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई है। आंदोलन प्रभावित जिलों में राजमार्ग बंद पड़े हैं। रविवार को 40 मालगाड़ियों के समेत 60 ट्रेनों डाइवर्ट करनी पड़ी, 2 ट्रेनें रद्द करनी पड़ी। रोडवेज के 5 डिब्बे दौसा हिंडौनी, करौली, भरतपुर, बयाना की करीब 220 बसों को रोक दिया गया। भरतपुर, करौली, दौसा, सवाईमाधोपुर और जयपुर जिलों की कई तहसीलों में इंटरनेट बंद है। ऐसे में Rajasthan Police भर्ती परीक्षा के उम्मीदवार असमंजस की स्थिति में है। दिन भर अफवाहों के चलती रही कि परीक्षा स्थगित या रीशेड्यूल की जारी रीशेड्यूल की जा सकती है, मतलब उसका कोई दूसरा टाइम टेबल निकाला जा सकता है। सभी उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि जब तक विभाग की तरफ से कोई आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी नहीं होता तब तक इन अफवाहों पर ध्यान न देवें। परीक्षा पहले से तय तय यहाँ पे देख सकते हो परीक्षा पहले से तय समय पर ही आयोजित की जाएगी। Rajasthan Police भर्ती परीक्षा आयोजन को लेकर कुछ अफवाहों भी चल रही है। गुर्जर आंदोलन के कारण परीक्षा स्थगित की जाएगी या पुनः परीक्षा का शेड्यूल जारी किया जाएगा। आंदोलन से प्रभावित जिलों में राजमार्ग बंद होने से उम्मीदवार वहां तक कैसे पहुंचेंगे? इंटरनेट बंद होने से एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की समस्या, यहाँ पे देख सकते हो वार्ता बेनतीजा निकालने की स्थिति में एग्जाम सेंटर तक जाने की क्या रहेगी व्यवस्था। भरतपुर, करौली, दौसा, सवाईमाधोपुर एग्जाम सेंटर होने के की स्थिति में कैसे पहुंचना होगा आसान। तो आप देख सकते हो परीक्षा को लेकर विभाग पूरी तरह से तैयार है। Rajasthan Police भर्ती परीक्षा के आयोजन को लेकर विभाग पूरी तरह से तैयार है। गुर्जर आंदोलन खत्म करने को लेकर भी वार्ता पर जोर दिया जा रहा है। Rajasthan Police भर्ती परीक्षा स्थगित या रीशेड्यूल को लेकर अभी तक कोई अपडेट नहीं आई है। परीक्षा की तैयारी कर रहे उम्मीदवार अफवाहों पर ध्यान नहीं देवें। भर्ती परीक्षा संबंधी जारी अपडेट के लिए Rajasthan Police की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आप चेक कर सकते हो। अभी मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार आप जो भी कोई अपडेट निकल के आती है तो उसकी आप कैसे चेक करें, और आपको इस चैनल पर आपको जो भी अपडेट निकल के आएगी उस इस सबसे पहले आपको इस चैनल पर आपको उसकी अपडेट मिल जाएगी। तो इस चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें, बेल ऑन करें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए अब आपको दूसरा एक और यहाँ पे आप देख सकते हो शेखावाटी सैकड़ों बेरोजगारों के करौली, धौलपुर, भरतपुर, दौसा व कोटा जिलों में सेंटर। गुर्जर आंदोलन ने बढ़ाई बेरोजगारों की मुसीबत, कैसे पहुंचेंगे सेंटरों तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पर अगर आपको इनके बारे में जानना है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, ये आपको अवेलेबल करवा दी जाएगी न्यूज़। 6 से 8 नवंबर तक होनी पुलिस परीक्षा, कांस्टेबल भर्ती परीक्षा बंद रहेगी इंटरनेट सेवा, दो पारियों में परीक्षा, अभ्यर्थी बोले प्रशासन करे पहुंच पहुंचने के इंतजाम। तो यहाँ पे देख सकते हो कई संगठनों ने किया निःशुल्क इंतजाम। तो बहुत सारी यहाँ पे समस्या आ रही है। सीकर पिछले दो साल से पुलिस भर्ती परीक्षा सामना सपना देखने वाले बेरोजगारों की मुसीबत फिर से बढ़ गई है। गुर्जर आंदोलन की वजह से कई जिलों में आवागमन प्रभावित होने की वजह से बेरोजगारों के सामने सेंटर तक पहुंचने सबसे बड़ी चुनौती बन गई है। परीक्षा के लिए सत्रह लाख से अधिक बेरोजगारों ने पंजीयन कराया है। इनकी छः से आठ नवंबर तक परीक्षाएं होनी है। शेखावाटी सैकड़ों विद्यार्थियों को करौली, धौलपुर, भरतपुर, यहाँ पे देख सकते हो दौसा, कोटा व सवाईमाधोपुर जिलों में सेंटर मिले हैं, लेकिन ट्रेनें व बसों का आवागमन बंद होने की वजह से बेरोजगार चिंतित नजर आ रहे हैं। इसके अलावा इन जिलों के अभ्यर्थियों के सेंटर भी दूसरे जिलों में हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो और इन्होंने कहा कहीं संगठन देख सकते हो आप बहुत सारी यहाँ पे, अगर मैं बताऊंगा तो काफ़ी सारा वीडियो लंबा हो जाएगा, तो इसलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप कहीं पर अगर आप अपडेट चेक करना चाहते हैं तो कहीं पर आप अपडेट चेक करें। इससे संबंधित Rajasthan Police से संबंधित थी, तो आपको क्या, आपको अपने फ़ोन में गूगल ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है, यहाँ पे आपको टाइप करना है Rajasthan Police. Rajasthan Police type करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो Rajasthan police dot G O N dot in, ये ऑफिस की वेबसाइट आ जाएगी। इस वेबसाइट पर आप जैसे ही क्लिक करोगे, इस वेबसाइट पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर आप रीडायरेक्ट होंगे। नीचे से आप इसको कोरोना के एड को हटा दीजिए। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो दिशा निर्देश है वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो आप देख सकते हो कांस्टेबल भर्ती 2019 हेतु महत्वपूर्ण दिशा निर्देश, तो ये आप यहाँ से डाउनलोड करके और यह दिशा निर्देश आप पढ़ सकते हो, रीड कर सकते हो। देखिए कांस्टेबल भर्ती परीक्षा दो लिखित परीक्षा के दिन सभी अभ्यर्थियों के दोनों हाथों के अंगूठे का उपयोग उपस्थिति पहचान के लिए बायोमेट्रिक थंब इंप्रेशन आदि में किया जाएगा। अतः सभी अभ्यर्थियों के लिए उचित होना होगा कि वे अपने हाथों के अंगूठे स्वच्छ रखें और इन पर मेहंदी, स्याही, पेंट, रंग इत्यादि ना लगाएं। तो ये अभी अपडेट था, ये इन्होंने अपडेट डाला था दो तीन दिन पहले, दो दिन पहले। तो यहाँ पे जैसे ही कोई अपडेट आता है तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप कहीं अफवाहों पर ध्यान नहीं दें और जो HSL technical support channel है उस पर आपको सबसे पहले अपडेट मिलेगी, जो भी अपडेट आती है Rajasthan Police से संबंधित थी। और अभी हमने पिछला वीडियो डाला था कि बिना आप SSO ID के एडमिट कार्ड कैसे निकाले बिना एप्लीकेशन आईडी के, तो वो भी हमने अपडेट डाल दिया है, वो भी जाके वीडियो देख सकते हो और अपना एडमिट कार्ड निकाल सकते हो। तो आपको पता ही है तीन दिन इंटरनेट सेवाएं बाधित रहेगी, तो इसलिए एडमिट कार्ड निकाल के रखें। मिलते हैं एक और लेटेस्ट अपडेट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।